क्या आपको backlink बनाने में दिक्कत होता है, backlink बनाने नहीं आता है और आपको पता है कि backlink number one ranking factor है। विदाउट backlink बहुत सारे ऐसे नीच हैं, बहुत सारे ऐसे कीवर्ड हैं जहां पे हम रैंक ही नहीं कर सकते हैं। तो blogging में backlink का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। बहुत लोगों को समझ में ही नहीं आता कि कहाँ और कैसे backlink बनाना है। तो हेलो दोस्तों, मैं vikash kumar। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि web 2.0 या web 2.0 backlink कैसे बनाते हैं। ये कोई नॉर्मल वीडियो नहीं होगा जहाँ पे आके मैं ऐसे भाषण दे दूंगा। ये एक पूरा practical video है जिसमें मैं आपको एग्जैक्ट तरीके से बताऊंगा कि मैं कैसे ये मेथड फॉलो करता हूँ, कैसे आपको ये मेथड फॉलो करके कैसे backlink बनाना है। पूरा ए टू जी, पूरा शुरू से लेके जीरो से लेके अंत तक मैं बताऊंगा कि आपको कैसे backlink बनाना है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम क्या सीखेंगे? इस वीडियो में सबसे पहले तो मैं आपको बेसिक ओवरव्यू दूंगा कि web 2.0 क्या होता है, ये काम करता है या नहीं करता है। उसके बाद web 2.0 backlink कैसे बनाते हैं उसके बेसिक्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि बेसिक क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। हवा हवाई ऊपर कोई भी बात कर दो, अगर आपको बेसिक ही क्लियर नहीं होगा तो आप समझ में नहीं आएगा कि कैसे बनाना है, कहाँ पे बनाना है और क्यों बनाना है। तो बेसिक क्लियर करना काफ़ी ज़रूरी है। उसके बाद बेसिक क्लियर हो जाएगा ना, तो मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करके दिखाऊंगा कि ये web 2.0 backlink कैसे बनाते हैं, कहाँ कहाँ पे बनाते हैं। उसके बाद मैं एक पूरा लिस्ट दूंगा web 2.0 का, जहाँ पे आप जाके ऑटोमेटिक अपना लिंक बना सकते हो, इजीली बना सकते हो, आपको बार-बार ढूंढने की ज़रूरत नहीं होगी। मैं कोई भी वीडियो लाता हूँ तो उसमें बहुत मेहनत लगता है। ये सब वीडियो आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा, तो इसमें काफ़ी मेहनत लगता है। तो इसके लिए आपका सपोर्ट चाहिए, और सपोर्ट के लिए आप क्या कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, नीचे कमेंट करके अपना इशू या जो भी चीज़ें हैं वो बता सकते हैं। अगर पॉसिबल है तो इस वीडियो को शेयर करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके। उसके बाद अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो बहुत ही मस्ट इम्पॉर्टेंट है, सब्सक्राइब तो करना ही है आपको। तो web 2.0 या web 2.0 क्या होता है? Web 2.0 basically user generated content होता है। ये एक वेबसाइट ऐसा बेस होता है जहाँ पे यूजर कंटेंट पोस्ट करते हैं। यूजर जनरेटेड ये होता है कि हम और आप जैसे लोग उस पर पोस्ट करते हैं, उसका मालिक पोस्ट नहीं करता है। ये basically free blogging platform types के होते हैं। Let suppose dot blog spot या डॉट वर्डप्रेस या वीबली, ऐसे इस टाइप के ये एग्जाम्पल होते हैं। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, अपना नाम से जैसे vikash kumar dot blog spot dot com बना के अपना मैं कंटेंट पोस्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ ब्लॉग स्पॉट का ऑनर नहीं पोस्ट कर रहा है, मैं कर रहा हूँ। मैं क्या हूँ, एक यूजर हूँ, इसीलिए इसको यूजर जनरेटेड कंटेंट बेस्ड की साइट बोलते हैं। तो यहाँ तक आपको web 2.0 समझ में आ गया है। उसके बाद हम क्यों web 2.0 backlink बनाते हैं। सबसे पहले तो मैंने पहला ही वीडियो में बताया था कि सबसे इम्पोर्टेंट और बेस्ट backlink क्या होता है, वो होता है कंटेक्चुअल backlink.
अगर वो आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखो, जब तक वो देखोगे नहीं backlink का पूरा समझ में ही नहीं आएगा, क्योंकि वो पूरा कोर कंसेप्ट वाला वीडियो है। तो कंटेक्चुअल backlink वो होता है जहाँ कि हमें कंटेंट से backlink मिलता है, और वो चीज़ हम web 2.0 में कर सकते हैं, कंटेंट से backlink ले सकते हैं, क्योंकि web 2.0 में पूरा कंट्रोल हमें अपने हाथ में होता है। वो एक blog टाइप ही होता है जहाँ पे हम कंटेंट पोस्ट करके वहाँ इमेज डाल सकते हैं, वहाँ से backlink ले सकते हैं। और सबसे बेस्ट बात ये है कि ये फ्री मेथड है, यहाँ से हम फ्री में backlink ले सकते हैं। उसके बाद जो भी नए ब्लॉगर्स हैं ना, या जो blogging सीख रहे हैं ना, उसके लिए बेस्ट तरीका है लर्निंग के लिए। अगर ये आप करके खुद से करके देखोगे ना, थोड़ा मेहनत लगा के देखोगे तो आपका माइंडसेट डेवलप होगा कि आखिर backlink पे काम कैसे करना है, कैसे बनाना है। तो ये सीखने के लिए बहुत बेस्ट और फ्री मेथड है, ये आपको बनाना चाहिए। Web 2.0 backlink बनाने के लिए हमें रिक्वायरमेंट क्या है? सबसे पहले तो आपके पास कोई एक ईमेल आईडी होना चाहिए, बहुत लोगों के पास ईमेल आईडी होता ही है। वीपीएन होना चाहिए। वीपीएन क्या होता है? एक ऐप होता है या क्रोम एक्सटेंशन भी होता है। आप सिंपली क्रोम क्रोम एक्सटेंशन में ब्राउज़र डाउनलोड कर लो, मैं उसका नाम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। उसके बाद आपने मेरा पहला वीडियो backlink पे देखा होना चाहिए, आपको वो वीडियो देखना ही देखना है। अगर वो नहीं देखोगे तो सारा चीज़ें समझ में नहीं आएगी। तो अब चलिए शुरू करते हैं कि ये स्टेप बाय स्टेप ट्यूटोरियल क्या है web 2.0 backlink बनाने का। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपके पास एक blog होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आपके blog का कीवर्ड्स और नीश पता होना चाहिए कि मेरा नीश क्या है। तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि मैं blogging कैसे करता हूँ, उसमें मैंने एक एग्जाम्पल दिखाया था सेविंग मशीन का, सिलाई मशीन का एग्जाम्पल दिखाया था और कुछ कीवर्ड्स बताए थे। तो कोई भी अगर आपके पास blog है, लेट सपोज एक्स वाई जेड या टेक नीच में है या किसी ऐप पे है या किसी भी चीज़ पे, तो आप वहाँ से ना उस नीच को फाइंड कर लो या नीच को अपना लिख लो और उसके बाद उसके कीवर्ड्स लिख लो, 4 5 6 जितना भी लिखना है आपको लिख लो, जिस पे आपको रैंक करना है वही कीवर्ड लिखो जिस पे आपको रैंक करना है। उसको आप एक गूगल के सीट में लिख लो, जैसे मैं दिखा दे रहा हूँ यहाँ। तो ये गूगल के सीट में या कहीं भी ये कीवर्ड्स नोट कर लो। उसके बाद उसके टारगेट कर लो कि मैं इसको कीवर्ड को कहाँ टारगेट करूँगा। जैसे कि मान लो बेस्ट सेविंग मशीन है, इसका पोस्ट कौन सा है, उसका यूआरएल भी नोट कर लो, ठीक है। और उसका होम पेज पे अगर रैंक करना है तो होम पेज भी नोट कर लो, क्योंकि वहाँ से हम backlink लेंगे। लेकिन आप इसको कॉम्प्लिकेट मत करो, बस यहाँ कीवर्ड तक ही दिमाग में रखो कि हमें कीवर्ड नोट कर ले लेना है। तो लेट सपोज मैंने यहाँ पे 8 या 9 कीवर्ड नोट कर लिया है। देखो कीवर्ड मैंने क्यों बोला नोट करने के लिए, लेट सपोज एक हम blog बनाते हैं ना, तो सिर्फ हमें होम पेज ही रैंक नहीं करना होता है, हमें पोस्ट भी रैंक करना है। तो लेट सपोज हमारे होम पेज का कीवर्ड है बेस्ट सेविंग मशीन, लेकिन और भी तो पोस्ट है जैसे बिगिनर्स के लिए, लेदर्स के लिए, और भी सेम ऐसे भी आपके blog में होगा कि और भी कंटेंट होंगे और भी कीवर्ड्स होंगे, इसलिए आपको सारा नोट कर लेना है।
बेसिकली आप पाँच से लेकर दस कीवर्ड नोट करो जिसको आपको बहुत ज़रूरी है ranking करना। उसके बाद कीवर्ड के बेस पे हम अपने माइंड में या कहीं भी यूआरएल एक सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। अपने माइंड में ये यूआरएल बैठा लेंगे क्योंकि हमें यूआरएल सेलेक्ट करना है। यूआरएल क्यों सेलेक्ट करना है? इसलिए ये यूआरएल हमें सेलेक्ट करना है क्योंकि हमें रिलेवेंट backlink बनाना है। रिलेवेंट मतलब उस नीच से रिलेटेड। तो हम क्या करेंगे ना, जो हमारा कीवर्ड है ना उसके बेस पे ही हम यूआरएल एक बना लेंगे। जैसे चलो मैं यहाँ बता के दिखा देता हूँ, URL for web 2.0, ठीक है, यहाँ पे ये लिख लो। उसके बाद यूआरएल ये बनाओ, जैसे वेस्ट स्विंग मशीन हो गया डॉट जो भी web 2.0 हो, जैसे blog स्पॉट है या जो भी है, मैं वो लिस्ट आपको अंत में देने वाला हूँ। वहाँ से आप ऐसे यूआरएल बना लो सबके लिए, सेम टू सेम ऐसे ही इसमें बना लेना है। Best sewing machine for beginners, ऐसे करके सारे का यूआरएल आपको बना लेना है जो भी आपके मेन कीवर्ड्स हैं। इससे ये होगा ना कि जो भी ये व्लॉग बनेगा web 2.0 का, वो रिलेवेंट हो जाएगा आपके कीवर्ड से, आपके ब्लॉग से, जो कि काफ़ी अच्छा वर्क करता है। तो आपको ऐसे बनाना है, ठीक है। तो देखो ये यूआरएल आपको यहाँ पे नोट कर लेना है। ये हम अभी बना नहीं रहे हैं, सिर्फ आइडिया के लिए लिख रहे हैं कि जब भी हम बनाएंगे ना तो ये चीज़ें करके हम आगे बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमारा यूआरएल क्लियर हो गया। तो यहाँ से हमें ये पता चल जाएगा कि हमें यूआरएल कैसा रखना है web 2.0 का। तो ऐसे आपको 10 के आसपास ऐसे यूआरएल अपने लिख लेने हैं और वो सारा 10, 12 या 20 लिस्ट में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, वहाँ वन बाई वन जाके अपना ऐसे सीट में नोट कर लेना है। नोट करने के बाद आपको क्या करना है, अब एक्चुअली में इसको क्रिएट करना है web 2.0 को। और ये क्रिएट कैसे होगा वो आपको उन साइट्स पे जाना है, जैसे वीबली डॉट कॉम है वहाँ पे जाके ये क्रिएट करना है। जैसे ब्लॉग स्पॉट है वहाँ पे जाके आपको ब्लॉग बनाना है। जैसे वर्डप्रेस डॉट कॉम है वहाँ पे जाके आपको ब्लॉग ऐसे बना लेना है। तो वो कैसे करना है वो भी मैं एक करके दिखा देता हूँ ताकि बहुत लोग को ये क्लियर हो जाए। ऐसा नहीं कि मैं इसको स्किप कर दे रहा हूँ, नहीं, मैं करके दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत ऐसे बिगिनर्स होंगे जिनको नहीं पता होगा ये। देखो जो वीपीएन का एक्सटेंशन बना था उसका नाम ये है, आपको यहीं इंस्टॉल करके यहाँ से स्टार्ट कर लेना है। और ये इसलिए कर लेना है ना क्योंकि बहुत बार वो साइट से ना आपकी आईपी को डिटेक्ट करते हैं और बहुत बार आपके web 2.0 को बैन कर देते हैं, तो इसलिए ज़रूरी है कि आप आईपी चेंज करते रहो। तो मैंने यहाँ पे आईपी चेंज कर लिया है और उसके बाद मैं क्या करूँगा, एक ब्लॉग स्पॉट पे पहले जाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे जाओगे ना, ब्लॉग स्पॉट पे जाओगे ना, तो पहले अगर आपका कोई ब्लॉग होगा तो वो दिखाएगा, अगर नहीं है तो उसके बाद यहाँ से आप न्यू ब्लॉग पे क्रिएट कर लो और यहाँ पे अपने ब्लॉग का टाइटल डालो। तो ब्लॉग का टाइटल में क्या डालोगे, अपना वही कीवर्ड डालोगे, ठीक है। आपको कीवर्ड ही डालना है क्योंकि हमें रिलेवेंट बनाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एड्रेस पूछेगा, ठीक है। तो बेस्ट सेविंग मशीन करके ऐसे डाल दोगे एड्रेस।
उसके बाद चेक करोगे ये एड्रेस अवेलेबल है कि नहीं। नहीं अवेलेबल है तो आपको ये करना है कि इसमें माइनस माइनस करके यूज कर लेना है कि अवेलेबल है कि नहीं, ठीक है। ये भी अवेलेबल नहीं है तो फिर दूसरा देखो आप, क्योंकि हमने बहुत सारे ऐसे और भी कीवर्ड्स यूज किए थे वो भी हमें यूज कर लेना है, क्योंकि कोई भी एक हमें बनना चाहिए हमारे कीवर्ड से रिलेटेड, ठीक है। तो ऐसे करके आप वन बाई वन करके चेक कर सकते हो। तो जो अवेलेबल है ना उसको आपको बुक कर लेना है। तो मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ ये अवेलेबल है कि नहीं। नॉट अवेलेबल तो ऐसे माइनस कर लो। तो ये देखो अवेलेबल है। तो इसको क्या कर लेना है, आपको यहाँ पे सेव कर लेना है। जैसे ही सेव करोगे ना तो इस एड्रेस का आपको इसको नोट कर लेना है, इस एड्रेस का आपका ब्लॉग बन जाएगा। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ फाइनल लिस्ट में यहाँ पे नोट कर लेंगे कि हाँ हमारा ये बन रहा है या बन गया है। और यहाँ पे जैसे नीचे आके व्यू करोगे ना तो आपको वो ब्लॉग बना हुआ दिख जाएगा। देखो ये आपका ब्लॉग बन गया है। ऐसे ये होगा ना कि आपका ये रिलेवेंट ब्लॉग बन गया है। सेम टू सेम आपको हर साइट पे जाके ऐसे ही आपको अकाउंट बना लेना है। वर्डप्रेस पे जाओगे, वीबली पे जाओगे, और भी मैं लिस्ट दे दे रहा हूँ, वहाँ पे जा जाके आपको अकाउंट ऐसे बना लेना है। और ऐसे अकाउंट बना बना के यहाँ पे नोट कर लेना है। लेट सपोज आपने 10 अकाउंट ऐसे बना के यहाँ पे नोट कर लिया, ठीक है। उसके बाद आपको ये करना है ना कि जो भी बन गया यहाँ पे अगर मन करे तो कुछ बेसिक सेटिंग्स कर लो, मन करे अगर आपके पास टाइम है तो लोगो वोगो लगा लो, लेकिन अगर टाइम इतना नहीं है तो आप कुछ मत करो, थोड़ा सा सिर्फ बेसिक सेटिंग कर लो क्योंकि ये ब्लॉग की तरह दिखे। उसके बाद आपको आ जाना है ट्यूटोरियल पे। यहाँ पे लेट सपोज कि आपने वन बाय वन जो मैंने लिस्ट दिया है वहाँ पे जाके आपने 10 या 5 या जो भी नंबर्स हैं अपने कीवर्ड के बेस पे web 2.0 बना लिया, ठीक है। तो अगला स्टेप अब क्या है, आ, इसके अगला स्टेप ये है ना कि हर web 2.0 पे अब अपना कंटेंट डालना है। कंटेंट किस लिए डालना है? कंटेंट अगर हम नहीं डालेंगे तो backlink कहाँ से लेंगे? हमें एक इसको प्रोफेशनल लुकिंग ब्लॉग बनाना है, ऐसे नहीं दिखना चाहिए कि ये backlink के पर्पस से है, इसलिए हमें इस पे कम से कम 4 से 5 कंटेंट डालना होता है। अगर आपके पास बहुत बड़ी टीम है या आपके पास बहुत टाइम है तो आप अपने से खुद से लिख के 500 वर्ड, 400 वर्ड, 600 वर्ड का कंटेंट डाल सकते हो। लेकिन मैं जो पर्सनली यूज करता हूँ, देखो यहाँ पे स्पिनर का काम आता है, एआई टूल का काम आता है। एआई टूल से हम कंटेंट जनरेट करवा के इन साइट्सों पे, इन web 2.0 पे डाल देते हैं। जैसे हमने यहाँ पे क्या बनाया, best sewing machine for beginners, तो बिगिनर्स से रिलेटेड हमें कंटेंट जितने हैं वो बनाने हैं, ठीक है, गूगल पे। और गूगल पे क्या करेंगे, ये पूरा कीवर्ड हम अपना जो है वो डाल देंगे, ठीक है। और आंख बंद करके हम वेट करेंगे कि इसके रिलेटेड हम क्या-क्या कंटेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो कंटेंट का आइडिया हमें कहाँ से लेना है, पीपल ऑल्सो आस्क, ये सारे आप कंटेंट कर सकते हो, ठीक है, कि कैसे हमें चूज करना है। इस पे 400 से 500 वर्ड आप एआई से यूज करो।
एआई कंटेंट यूज करो, ठीक है। web 2.0 पे ही सिर्फ मैं रिकमेंड करता हूँ, अपने blog पे नहीं। तो यहाँ से कुछ कंटेंट आइडिया मिल गया। उसके बाद आप सबसे नीचे जाओगे ना तो यहाँ से भी कंटेंट आइडिया आपको मिल जाएगा। तो इन कीवर्ड्स पे आप कंटेंट बना के अपने blog पे डालो। तो मैं यहाँ पे एक एग्जांपल दिखा देता हूँ कि कैसे हमारी टीम ने काम किया था और कैसे web 2.0 पे backlink बना के और कंटेंट करवाया था, ठीक है। तो जैसे हमने देखो, हम लोगों ने करवाया था best sewing machine for beginners. ये सारा एआई कंटेंट है। उस टाइम का 2018 का एआई तो नहीं था, लेकिन स्पिनर था। हम लोग कंटेंट कॉपी करके स्पिन करके डाल देते थे। तो जैसे ये कंटेंट आपको बना के डाल देना है, ठीक है। और कंटेंट में देखो क्या करना है, आपको इमेजेस भी डालने हैं जहाँ जहाँ ज़रूरी है। आपको देखो कीवर्ड से रिलेटेड यूट्यूब पे जाओ, वहाँ से कोई रिलेटेड वीडियो उठा के भी उसमें डालो। इससे ये होगा ना कि वो अच्छा कंसीडर करेगा गूगल इसको कि हाँ किसी अच्छे बंदे ने इसको किया है, backlink के पर्पस से यूज नहीं हुआ है। तो यहाँ तक आपको क्या करना है, लिस्ट मैंने मान लो नीचे दे दिया 10 या 20 web 2.0 का, सब पे अपना कीवर्ड के बेस पे web 2.0 ऐसे बना लेना है। वहाँ पे आपको 4 से 5 5 कंटेंट डालना है एक web 2.0 पे, ठीक है। वहाँ पे आप कंटेंट डाल लो और उस कंटेंट में क्या करो, आप प्रॉपर इमेजेस लगाओ, वीडियो लगाओ और उसका ऑन पेज seo सही से करो। मीन्स एच टू टैग लगाओ, एच थ्री लगाओ और उसमें आप बोल्ड करो, इटैलिक करो कीवर्ड को, जैसे बोल्ड करो ऐसे इटैलिक करो, जहाँ ज़रूरी है वैसे यूज करो, ठीक है। कंटेंट कर दिया आपने, ठीक है, और उसमें इमेज डाल दिया, वीडियो डाल दिया। एक और चीज़ कर सकते हो, इसका मेन नीच फाइंड करो, best sewing machine for beginner. तो हमारा मेन नीच क्या है, सेविंग मशीन। तो ऐसे सेविंग मशीन करके यहाँ पे सीधे क्या डालना है आपको, विकीपीडिया डाल देना है गूगल में जाके, ठीक है। और जो भी ये लिंक मिलेगा ना वो आपको कॉपी करके अपने कंटेंट में से लिंक आउट इसको दे देना है। तो इससे और ऑथोरिटी आपका बिल्ड होगा। तो जहाँ भी सेविंग मशीन हो वहाँ से जैसे यहाँ सर्च करते जाओ, जैसे ये रहा, ठीक है, यहाँ से आपको विकीपीडिया को लिंक दे दो, आप सीधे यहाँ से विकीपीडिया को लिंक आउट दे दो। तो इससे ये होगा ना कि आपका blog का ऑथोरिटी और बढ़ेगा web 2.0 का, और वहाँ से तब अपने blog पे आपको लिंक लोगे ना तो वो अच्छा काम करेगा, जो कि मैं आगे स्टेप में बता रहा हूँ कि वो कैसे करना है इसके बाद। तो देखो यहाँ तक आपने क्या किया कि web 2.0 क्रिएट किए, सब पे कंटेंट डाला, एआई से डाला या स्पिन करके डाला, हर कंटेंट में आपने इमेजेस डाले, फिर वीडियो डाला, उनका प्रॉपर ऑन पेज seo किया और विकीपीडिया जैसी साइट को लिंक किया जिससे कि ऑथोरिटी आपका बिल्ड हो। उसके बाद आपको क्या करना है, लास्ट स्टेप है backlink लेना है। जैसे कि मैंने लास्ट स्टेप में बताया था कि हर web 2.0 पे आप 4 से 5 कंटेंट डालना है। हर कंटेंट से आप अपने blog पे backlink ले सकते हैं। और backlink देखो कैसे लेना है, जो कि एंकर टेक्स्ट होगा ना, एंकर टेक्स्ट वो होगा ना जहाँ से हम backlink लेंगे, वो डायरेक्ट अपना मेन कीवर्ड्स नहीं होना चाहिए, वो सेकेंडरी कीवर्ड यूज करना है वहाँ पे, आपको डायरेक्ट मेन कीवर्ड वहाँ पे यूज नहीं करना है। इससे ये होगा कि आपको स्पैम अपडेट में जाने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं अगर आप maximum time main keywords use करते हो। तो यहाँ पे सेकेंडरी कीवर्ड कैसे यूज करेंगे, उस टाइम देखो हम लोग क्या यूज करते थे, हम लोग मेन कीवर्ड यूज करते थे backlink लेने में। जैसे देखो बेस्ट स्विंग मशीन, ये हमारा मेन कीवर्ड हुआ करता था, ठीक है। लेकिन अब आपको क्या करना है, मेन कीवर्ड नहीं यूज करना है गूगल के अपडेट से बचने के लिए। तो आप सेकेंडरी कीवर्ड कैसे फाइंड करेंगे, जो भी आपका कीवर्ड है वो आपको सीधे डाल देना और आंख बंद करके ऐसे नीचे आ जाना है, ठीक है। और इसमें देखो इससे रिलेटेड कीवर्ड्स क्या है, थोड़ा सा सेकेंडरी हो जिसमें ये best sewing machine for beginners नहीं हो। जैसे देखो अब देखो यहाँ पे है best cheap sewing machine for beginners, तो ये आप यूज कर सकते हो। एक और है best computerised sewing machine for beginners, तो ये कीवर्ड यूज करके आप backlink ले सकते हो अपने ब्लॉग पे। जो भी आपका ब्लॉग पोस्ट होगा ना बिगिनर्स से रिलेटेड, वहाँ आपको backlink ले लेना है। तो जैसे मैंने एक पोस्ट बनाया था advantage of using sewing machine, तो यहाँ से देखो आपको क्या करना है, यहाँ से जो भी आपके सेकेंडरी कीवर्ड कैसे हमने फाइंड किया, नीचे जाके गूगल सर्च करके ऐसे नीचे जाके आप फाइंड करोगे ना, तो यहाँ से एक कीवर्ड रिलेटेड सेकेंडरी कीवर्ड मिलेगा ना, उसको आपको लिंक कर देना है, उससे आपको लिंक दे देना है अपने पोस्ट पे, जो भी उसका पोस्ट है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे कैसे मैंने लिंक लिया है बेस्ट बिगिनर स्विंग मशीन करके, नीचे देखो बेस्ट स्विंग मशीन बिगिनर्स करके जो पोस्ट था वहाँ पे हम लोगों ने लिंक लिया था। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि कैसे आपको web 2.0 बनाना है। तो इस वीडियो में थोड़ा सा मैं रिकैप कर देता हूँ हमने क्या किया। सबसे पहले तो अपना नीच डिसाइड किया, फिर कीवर्ड चूज किए, उस कीवर्ड के बेस पे हमने यूआरएल चूज किया हर web 2.0 का, और फिर जाके उन पार्टिकुलर साइट, उन ब्लॉग साइट्स, उन फ्री ब्लॉग साइट जैसे वर्डप्रेस हो गया, ब्लॉग स्पॉट हो गया, विबली हो गया, और जितने भी हैं जाके वहाँ पे अपना web 2.0 बनाया। फिर एआई टूल का यूज करके या फिर स्पिनर का यूज करके हर web 2.0 पे हमने अपना कंटेंट डाला, कितना, 4 या 5। कंटेंट में हमने क्या किया, इमेजेस डाले, वीडियो डाला, ठीक है, प्रॉपर ऑन पेज seo किया और विकिपीडिया को एक लिंक बैक किया। आप विकिपीडिया टाइप की और बड़े साइटों को आप लिंक दे सकते हो। उसके बाद हमने क्या किया, जिस कीवर्ड पे हमने ब्लॉग पोस्ट लिखा है ना, उसके सेकेंडरी कीवर्ड के रिलेटेड हम कीवर्ड फाइंड करेंगे गूगल से और वहाँ से हम अपने ब्लॉग, अपने मनी ब्लॉग को लिंक करेंगे। ये प्रोसेस है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अभी तक आपने कमेंट नहीं किया है तो प्लीज़ कमेंट करके बताओ कि ये वीडियो कैसा लग रहा है, इसमें कोई इशू तो नहीं है आपको जो आप फेस कर रहे हो।
अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स कीजिए ताकि बहुत ज़्यादा blogger जो नए blogger हैं उनको हेल्प मिल सके। Thank you so much.